दोस्तों, आज का वीडियो काफ़ी इंपॉर्टेंट है क्योंकि इस मेथड से, इस ट्रिक से आप एक नहीं बल्कि मल्टीपल चेन्स की Airdrop के पोटेंशियल पार्टिसिपेंट हो सकते हैं और आपको मल्टीपल Airdrops में फ़ायदा यहाँ पर हो सकता है। तो क्या है वो ट्रिक, उसमें आगे बढ़ने से पहले अगर आपने मुझे Twitter पर, एक्स पर फॉलो नहीं किया है तो यहाँ पर फॉलो ज़रूर करिए, तक क्योंकि यहाँ पर मैं आपके साथ इंस्टेंट अपडेट शेयर करता हूँ। और साथ ही साथ game of bitcoins का यूट्यूब चैनल अगर आपने सब्सक्राइब नहीं किया है, बेल नोटिफिकेशन आइकन पर क्लिक नहीं किया है तो वो काम पहले कर लीजिए, क्योंकि यहाँ पर अगर आप इसको करते हैं तो आपकी फ्यूचर में कोई भी अर्निंग अपॉर्चुनिटी मिस नहीं होगी। चैनल पर वीडियोस पे ऑलरेडी आपके साथ मैंने काफ़ी अल्फ़ा शेयर किया हुआ है, ऑलमोस्ट 699, यानी कि ये जो वीडियो है सेवन हंड्रेड वीडियो है मेरा इस चैनल पर। तो होपफुली जो लोग मुझसे काफ़ी पहले से जुड़े हुए हैं, मेरे साथ इस चैनल के साथ जुड़े हुए हैं, उनको काफ़ी यहाँ पर फ़ायदा हुआ होगा। तो क्या है वो ट्रिक जिसके बारे में हम बात करेंगे, वो है Orbiter फाइनेंस को लेकर। Orbiter फाइनेंस ने अपने recently last week O points introduce किए हैं, जहां से आप ट्रैक कर सकते हैं Orbiter के ऊपर ट्रांजैक्शंस, और जितनी Orbiter के ऊपर आप ट्रांजैक्शंस करते हैं उसके कॉरस्पॉन्डिंग आपको कुछ O-points मिलते हैं जो कि क्वेस्ट्स के थ्रू आप यहाँ पे अर्न कर सकते हैं। अब इंटरेस्टिंग चीज़ यहाँ पर यह है कि जो भी आपके पुराने पॉइंट्स होंगे, चाहे वो गैलेक्सी पर एन एफ टीज़ मिले होंगे, ओट्स मिले होंगे, उन सबको यहाँ पर O-points के अंदर कन्वर्ट कर दिया जाएगा। जैसे यहाँ पर आप आके देख सकते हैं, we will soon convert your previous contributions, N F Ts, OATs, Galaxy loyalty points etcetera into O points. तो Orbiter फाइनेंस हम अभी से नहीं 2022 से यूज़ कर रहे हैं, काफ़ी टाइम हमें हो गया यूज़ करते हुए। काफ़ी ट्रांजैक्शंस आपकी ऑलरेडी यहाँ पर हो चुकी होंगी, कुछ यहाँ पर आपने पॉइंट्स वगैरह क्लेम भी किए होंगे। तो वो सब अच्छी बात यहाँ पर यह है कि वो O-points के अंदर आप कन्वर्ट हो जाएंगे और O-points जो हैं वो डेफिनेटली ट्रांसलेट होंगे Orbiter की अपकमिंग Airdrop में। बट आज के इस मेथड में आप सिर्फ Orbiter ही नहीं, Orbiter को यूज़ करके मल्टीपल चेन्स में कैसे Airdrop के पार्टिसिपेंट बन सकते हैं वो जानने की कोशिश करते हैं। सबसे पहले उसके लिए जाना है आपके Orbiter पे। Orbiter का सिंपल सा प्रोसेस है, ब्रिज आपको यूज़ करना है एक चेन से दूसरी चेन में। यहाँ पे आप इसमें लॉगिन करेंगे तो आपको O-points दिख रहे होंगे और यहाँ पर कुछ क्वेस्ट्स दिख रही होंगी। जो जो क्वेस्ट आप कंप्लीट कर चुके हैं उसके कॉरस्पॉन्डिंग आपको पॉइंट्स मिल गए होंगे, वो ग्रेड आउट हो चुकी हैं, और जो क्वेस्ट आपने नहीं किए हैं वो अभी हाईलाइटेड हैं। तो ये सारी क्वेस्ट मैं कर चुका हूँ। इफेक्टिवली आपको अभी क्या करना है, ये सारे O-points लेने के लिए आपको लिनिया से किसी और ब्लॉकचेन में और किसी और ब्लॉकचेन से एल टू के लिनिया में तीन ट्रांजैक्शंस करनी है, ब्रिज करने हैं अपने फंड्स। तो तीन लिनिया से किसी और चेन में करेंगे और किसी और चेन से तीन ट्रांजैक्शंस लिनिया में करेंगे, तो आपके ये सारे के सारे क्वेस्ट जो फिलहाल अभी हैं वो यहाँ पे कंप्लीट हो जाएंगे और मैक्सिमम पॉइंट्स जितने आपको अभी मिल सकते हैं यहाँ पर मिल जाएंगे। तो दो दो ट्रांजैक्शंस मैं ऑलरेडी कर चुका हूँ। मैं आपको सिर्फ यहाँ पर आप करके दिखाता हूँ कि एक और ट्रांजैक्शन जो मुझे ब्रिज करनी है यहाँ पर बेस मैं यूज़ कर रहा हूँ, बेस से लिनिया में।
बेस मैं किस लिए यूज़ कर रहा हूँ वो मैं आपको दिखाऊंगा अभी। तो यहाँ पे zero point zero zero one ही इथेरियम हम अभी मूव करेंगे बेस से लिनिया में। यहाँ पे मैं सेंड पे क्लिक करूँगा, यहाँ पे इसको कंफर्म एंड सेंड करेंगे तो इधर आपका जो मेटामास्क में पॉपअप आएगा उसी में आप यहाँ पे देख सकते हैं कि आपकी जो गैस है वो ज़ीरो है। तो बेस से अगर आप अभी यहाँ पर कर रहे हैं ज़ीरो है या ज़ीरो से बहुत ही ज़्यादा कम है तो बिल्कुल मिनिस्कल है यहाँ पर। तो यहाँ पे ब्रिज करने के बेस से लिनिया में मुझे कोई भी गैस फ़ी देनी नहीं पड़ रही है। तो इसको मैं कर देता हूँ यहाँ पे कंफर्म। अब जैसे ही यहाँ पर ये कंफर्मेशन कंप्लीट होगी, लिनिया के अंदर ये जो फंड्स मूव हो जाएंगे। यहाँ पे आप देखेंगे कि ये जो क्वेस्ट है वो कंप्लीट हो जाएंगी और उसके कॉरस्पॉन्डिंग मुझे पॉइंट्स जितने भी हैं यहाँ पर वो मुझे मिल जाएंगे और यहाँ पर आके ऐड हो जाएंगे। तो ये आप देख सकते हैं ये ट्रांजैक्शन कंप्लीट हो गई। टेन पॉइंट्स मुझे यहाँ पे मिल गए, थर्टी फाइव पॉइंट्स थे, फोर्टी फाइव पॉइंट्स यहाँ पर हो गए। ऑलमोस्ट अप्रॉक्सीमेटली थर्टी सेकेंड्स लगते हैं ट्रांजैक्शन कंप्लीट होने में। ये वाला जो टास्क है यहाँ पर ये कंप्लीट हो गया। अब एक ही टास्क मेरा बचा है, फाइनल टास्क है यहाँ पर कि मुझे किसी और चेन से इथेरियम फिर से एक बार लिनिया में ब्रिज करना है। तो हम यही सेम स्टेप यहाँ पर एक बार रिपीट कर लेंगे। ज़ीरो पॉइंट ज़ीरो ज़ीरो वन यहाँ पे बेस से मैं लिनिया में फिर से ट्रांसफ़र करूँगा, एक बार फिर से ज़ीरो यहाँ पर गैस फी है, कंफर्म करते हैं। तो ये वाला टास्क भी हमारा कंप्लीट हो गया। अब यहाँ पर हमारे पॉइंट्स भी ऐड हो गए। तो ये सारी क्वेस्ट ने हमें कंप्लीट करने के बाद यहाँ पे सिक्सटी ओ पॉइंट्स जो हैं वो दे दिए हैं। तो इस हिसाब से आप सारी यहाँ पर टास्क आके कंप्लीट कर सकते हैं। बेसिकली ट्रांजैक्शंस करनी है लिनिया से किसी और चेन में और किसी और चेन से यहाँ पर लिनिया में, तो आपको यहाँ पे पॉइंट्स मिल जाएंगे, क्वेस्ट आपके यहाँ पे कंप्लीट हो जाएगी। इसके अलावा यहाँ पे मोर पार्टनर इंसेंटिव्स में आप देखेंगे तो आप इजूमी फाइनेंस के साथ भी अगर कुछ ट्रांजैक्शंस करते हैं तो उसमें भी आपको यहाँ पर पॉइंट्स मिलेंगे और कुछ यहाँ पे रिवॉर्ड्स भी हैं। यहाँ पे बेसिकली आपको बैनर पे क्लिक करना है, यहाँ पे ये खुल जाएगा Linea voyage boost quest. Linea के एक्सपीस दे रहे हैं, ओ पॉइंट्स दे रहे हैं और यूएसडीटी में रिवॉर्ड्स भी दे रहे हैं। आपको कुछ टास्क यहाँ पे कंप्लीट करने हैं, बेसिक से टास्क हैं जैसे Twitter वगैरह पे फॉलो करना है, डिस्कॉर्ड पे करना है। उसके बाद यहाँ पे आपको इजूमी स्वैप यहाँ पर यूज़ करके at least twenty five dollar worth of Ethereum किसी भी और टोकन के अंदर यहाँ पर आपको स्वैप करने हैं। तो मान लीजिए इथेरियम को आप यूएसडीसी में स्वैप कर लेते हैं मिनिमम ट्वेंटी फाइव डॉलर्स के, तो ये वाला टास्क आपका कंप्लीट हो जाएगा। यहाँ पे ये मैनुअली अपडेट हो रहा है तो दिन में एक बार यहाँ पे अपडेट होगा कंप्लीट करने के बाद। दूसरी चीज़, आपको लिक्विडिटी ऐड करनी पड़ेगी किसी भी पेयर के अंदर मिनिमम ट्वेंटी फाइव डॉलर्स की, तो ये वाला टास्क भी आपका कंप्लीट हो जाएगा। तो बेसिक से प्रोसेस है यहाँ पर इजूमी फाइनेंस की वेबसाइट पर जाके खोलेंगे, स्वैप करेंगे, लीनिया कनेक्ट करके मिनिमम ट्वेंटी फाइव डॉलर्स का इथेरियम से किसी भी और सपोर्टेड टोकन के अंदर, और यहाँ पे स्वैप करने के बाद आप लिक्विडिटी में जा सकते हैं और यहाँ पे किसी भी पूल के अंदर आके लिक्विडिटी ऐड कर सकते हैं। जैसे मैंने यहाँ पे स्टेक्ड इथेरियम और इथेरियम की ही ऐड कर दी है, तो यहाँ पे सबसे कम आपको नुकसान होगा, आपको यहाँ पे ट्रांजैक्शन फी भी मिलती रहेंगी। और इस टाइप की यहाँ पे लिक्विडिटी ऐड करने में आपका मिनिमल से मिनिमल यहाँ पे रिस्क है, क्योंकि यहाँ पे स्टेक्ड इथेरियम और इथेरियम की almost one to one ratio में यहाँ पर वैल्यू चलती है। तो ऐसे ही किसी भी पेयर के अंदर आके आप यहाँ पे लिक्विडिटी दे दीजिए, ट्वेंटी फाइव डॉलर्स की मिनिमम स्वैप कर लीजिए, तो आपकी ये वाली बोनस क्वेस्ट जो है वो भी कंप्लीट हो जाएगी। अब फाइनल जो यहाँ पे ट्रिक है कि कैसे आप मल्टीपल ब्लॉकचेन्स का यहाँ पर ट्रांजैक्शंस करके फ़ायदा ले सकते हैं, उसके लिए सिंपली आप Orbiter फाइनेंस में मल्टीपल यहाँ पे ब्रिज करते रहिए। यहाँ पे बहुत सारी चेन्स सपोर्टेड हैं, यहाँ पे आप देख सकते हैं लिनिया है, जी के सिंक इरा है, आर्बिट्रम है, स्टार्कनेट है। तो आपको मालूम है पॉलीगन जी के ई वी एम, तो ये सारी की सारी चेन्स जैसे स्टार्कनेट हो गया या फिर जी के सिंक हो गया, लिनिया हो गया, इनकी पोटेंशियल एयर ड्रॉप्स अभी भी बाकी हैं, स्नैपशॉट होनी बाकी हैं। तो यहाँ पे आके आप एक चेन से दूसरी चेन में यहाँ पर ब्रिज करते रहिए। खासकर मैं रिकमेंड करूँगा कि बेस चेन यूज़ करके बाकी सब चेन्स में ब्रिज करिए और एक एक दो दो ट्रांजैक्शंस हर एक ब्रिज की यहाँ पर आके अगर आप कर लेते हैं वापस बेस में या किसी और चेन में, तो आपकी मल्टीपल चेन्स में यहाँ पर ट्रांजैक्शंस हो जाएंगी। स्पेसिफिकली बेस से किसी और चेन में आपकी ज़ीरो फी जैसे आपने देखी है लग रही है या मिनिमल से मिनिमल फ़ी लग रही है, तो उसको आप बेसिकली कैपिटलाइज कर सकते हैं और मल्टीपल चेन्स में आके यहाँ पर Bridging ट्रांजैक्शंस कर सकते हैं। और उसका फ़ायदा एक और यहाँ पर आपको होगा, Orbiter फाइनेंस पर आपकी ट्रांजैक्शंस बढ़ती रहेंगी और Orbiter का खुद के यहाँ पर एन एफ टीज़ चल रहे हैं गैलेक्सी पर, जैसे मैंने आपको बताया कि ये सारे एन एफ टीज़ भी पॉइंट्स में कन्वर्ट हो जाएंगे। और यहाँ पर इनका जो मैक्सिमम एन एफ टी आप ले सकते हैं, अगर आप 500 ट्रांजैक्शंस Orbiter के ऊपर कर लेते हैं तो आपको इनका हाईएस्ट अभी तक का Orbiter एस पायलट एन एफ टी जो है वो मिल जाएगा, जो अभी तक सिर्फ 658 पार्टिसिपेंट्स ने किया है। तो यही था दोस्तों मेरा आज का वीडियो। उम्मीद करता हूँ इससे आपको काफ़ी फ़ायदा होगा। वीडियो को जरूर लाइक करें, शेयर करें, चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें। मिलता हूँ मैं आपसे अगले वीडियो में, तब तक के लिए have a safe investment.